Hello and welcome to DigitalCADD Solutions, digital India का डिजिटल गुरु। मैं हूं Miraj Ansari. Welcome to the next session. इस सेशन में हम बात करेंगे animating a fully constrained sketch. इसमें इस बात पे ज़रा सा गौर कीजिएगा, ये फुल्ली कंस्ट्रेंट होना ज़रूरी है, ठीक है। तो चलिए हम करेंगे इस तरह का कोई एग्जाम्पल लेंगे, है ना, पिस्टन, कनेक्टिंग रड, सिलेंडर, है ना, और, आ, हमारा क्रैंकशाफ्ट, है ना। इस तरह से मैं एक टू डी में ही sketch बनाता हूँ। एक सिंपल सा एग्जांपल लूँगा, एक नया फाइल लेता हूँ सबसे पहले, न्यू, ओके, ठीक है, sketch, प्लेन, ओके, और यहाँ से आपको करना है कंटिन्यू ऑटो डायमेंशन को ऑफ। फिर आप एक सर्कल ले लो, जितना भी चाहें बीस तीस का ले लो, यहाँ पर बीस लिया, इंटर किया, मिडिल माउस, मिडिल माउस, ठीक। अभी आप क्या कर लो, एक सिंपल सा रेक्टेंगल ले लो कुछ इस तरह से, मिडिल माउस। ये देखो हमारा सिमेट्रिक नहीं दिख रहा है, तो आप मोर में जाओ, मेक सिमेट्रिक, इस लाइन को लो, फिर इस लाइन को लो, फिर ये वर्टिकल एक्सिस, then close कर दो। अभी आप चाहें तो प्रॉपर डायमेंशंस डाल लें यहाँ पे इस तरह से। उप्स, यहाँ पर देखिएगा हमारा कुछ गड़बड़ हो गया है, सो फॉरगेट it, ये हमें नहीं चाहिए। प्लेस ऑटोमेटिकली के ऑफ कर दो, नहीं तो क्या होगा, दो पॉइंट सेलेक्ट करने का मौका ही नहीं मिलेगा, है ना। तो हमेशा से इस बात को ध्यान रखिए कि हमें दो पॉइंट सेलेक्ट करना है या दो लाइन इस तरह से और यहाँ तक, ठीक है। अगर मैंने इस पर क्लिक कर दिया तो जैसे ही आप लाइन पे सेलेक्ट करेंगे वो डायमेंशन आ जाता है, तो हमें वैसा नहीं चाहिए। आप दस का ले सकते हैं और फिर इस सेंटर से लेकर के इसकी हाइट में टोटल फोर्टी कर देता हूँ। आई बात समझ में? एंड then close कर दिया। अभी मैं इसको ज़रा सा नीचे की तरफ ले लेता हूँ, इसका वैल्यू ज़रा बढ़ाता हूँ, ठीक है, क्लोज़ करता हूँ। आप चाहें तो ये सब ट्रिम कर सकते हैं। ये हमारा है ट्रिम टूल, इसको हटाइए, इसको हटाइए और इसको भी हटाइए। अभी देखिए हमारा sketch is fully constraint दिखा रहा है, ठीक है। आगे क्या होगा सो देखते हैं। मैंने एक सिंपल सा यहाँ से इस तरह का रेक्टेंगल लिया। अब इसमें क्या करना है, इस छोटे वाले लाइन को इसके साथ पहले आप कोलिनियर कर दो ताकि ये इसके साथ कांटेक्ट में रहे, ठीक है। इसको ज्योमेट्रिकल रिलेशन बोलते हैं, आगे हम इसको डिटेल में समझाएंगे। कोलिनियर कर दो इन दोनों को भी, और फिर बाद में इनके बीच का डायमेंशन भी आप डाल दो, फाइव एम एम ले लेता हूँ। इसको समझ लीजिए आपका पिस्टन है, क्लोज कर देता हूँ। अगला स्टेप क्या है, आप और भी ज़रा इसको ऊपर की तरफ कर लें, यहाँ के आसपास कर लें, है ना, नो इशू।
फिर मैं यहाँ से एक प्रोफाइल लिया, इसके सेंटर से कुछ ऐसा और ऐसा, ये हमारे कनेक्टिंग रड्स हो गए, ठीक है। अब आपको पूरा डायमेंशन डालना चाहिए इसमें। देखिए ये पूरी तरह से फुल्ली कंस्ट्रेंट नहीं बता रहा है। आप एक इसको ले लें, फिर आप एक इसको भी ले लें, ठीक है, और मैं एक एंगल भी डाल देता हूँ यहाँ से। अब जाके हमारा sketch आप देख सकते हो फुल्ली कंस्ट्रेंट आया हुआ है। अब हम इसको एनिमेट करने वाले हैं, ठीक है। चलो तो सबसे पहले इसको क्लोज करता हूँ और एक डेमो के लिए मैं इस एंगल को डिलीट करूँगा और इस पॉइंट पे क्लिक करता हूँ चेक करने के लिए। ये देखिए हमारा पिस्टन नीचे जा रहा है। थोड़ा सा क्या हो रहा है, हमारा जो कनेक्टिंग रड है वो देखो सिलेंडर यहाँ पर थोड़ा इंटरसेक्ट हो रहा है। अगर ये गलती से हिल जाए तो आप राइट क्लिक करके ओरिएंट व्यू टू sketch पे क्लिक कर दो, ठीक है। तो मुझे लगता है इसके बीच का जो गैप है थोड़ा हमें बढ़ाना चाहिए और क्लोज कर देता हूँ। अभी चेक करता हूँ। इस पॉइंट पे आपको लेफ्ट माउस बटन दबाना है और चेक कीजिए। ये देखो प्रॉपरली काम कर रहा है। थोड़ा सा हमें क्या करना होगा, आ, या तो ये जो डिस्टेंस है वो मैं 10 कर देता हूँ थोड़ा सा, ठीक है। इसको आप पकड़िए, 10 ले लो, थोड़ा सा छोटा हो गया तो अच्छा रहेगा, इंटरसेक्ट नहीं होगा। ये देखो प्रॉपरली काम कर रहा है, नीचे तक आ रहा है हमारा। एंड ये यू कैन सी ये प्रॉपरली काम कर रहा है हमारा, ठीक है। ओके, पिस्टन भी नीचे तक आ रहा है हमारा, आप देख सकते हो। Here you can see, ये लगता है को इंसिडेंट हो गया इसके साथ। अंडू करता हूँ मैं ज़रा इसको, कंट्रोल जेड कर दो, बेहद ज़रूरी चीज़ है, ये को इंसिडेंट नहीं होना चाहिए। ये देखो प्रॉपरली काम कर रहा है, ठीक है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, एक एंगल डाल देते हैं इसमें, क्योंकि फुल्ली कंस्टेंट होना बहुत ज़रूरी है किसी भी sketch को कंस्टेंट करने के लिए। अच्छा, तो ये काम तो हमारा हो गया। अभी देखिए ये sketch हमारा पूरी तरह से कंस्ट्रेंट है, ठीक है, इसमें कुछ भी और ज़रूरत नहीं है डालने की। अब हमें क्या करना है, इसको एनिमेट करना है। तो एनिमेट कंस्ट्रेंट कैसे जाना है, तो यहाँ पर मोर में जाओ और ज़रा सा आप नज़र डालो कि यहाँ पर है क्या किधर एनिमेट कंस्ट्रेंट का ऑप्शन, यहाँ तो नहीं दिख रहा है। तो आपको क्या करना होगा, इधर सर्च मारना पड़ेगा, ठीक है। ये देखेंगे राइट साइड के कॉर्नर में आपको एक सर्च बटन दिखाई देगा, ठीक है। यहाँ से आप कोई भी टूल को सर्च मार सकते हो, ओके। तो चलिए मैं यहाँ पर एनिमेट लिखता हूँ, एनिमेट, और जैसे मैं एनिमेट डाल के इंटर करूँगा, ये देखिएगा हमारे पास एक ऑप्शन आ चुका है एनिमेट डायमेंशन का, और हमें इसी कमांड का इस्तेमाल करना है। यानी यहाँ पर जो दिख रहा है ये हाईलाइटेड वाला पोर्शन है ना, इसी टूल का इस्तेमाल करना है और इसका एग्जैक्ट लोकेशन आपको बता दिया है। ये देखिए, सबसे पहले आपको मेन्यू में जाना है, फिर आपको टूल्स में जाना है, फिर आपको sketch कंस्ट्रेंट में जाना है और फिर जाके एनिमेट डायमेंशन में जाना है। तो ये उसका एक पावरफुल यूज़ है, है ना, कि भाई आप सर्च मारते हो तो कमांड आपके सामने भी आ जाता है और उस टूल का मैनुअल लोकेशन कहाँ है ये आपको बता देगा, ठीक है। तो इसकी मदद से आप बड़ा ही काम, आ, ये इस तरह का काम आप आसानी से कर सकते हो, किसी भी टूल को आसानी से सर्च मार सकते हो, ठीक है। अब चलिए मैं इस पर राइट क्लिक करता हूँ और चाहता हूँ ऐड टू रिबन टैब। मैं चाहता हूँ होम टैब में ऐड करना, तो होम टैब में ऐड कर दो, ओके कर दो। अब देखिए इस कोने में हमारा ऐड हो चुका है एनिमेट डायमेंशन वाला टूल बार। आई बात समझ में? क्योंकि ये मेरा होम टैब है इसलिए हमारा होम टैब के लास्ट में यानी जितनी भी स्पेस बची हुई है उसमें ये एडजस्ट हो गया, ठीक है। अब चलिए इस टूल का हम इस्तेमाल करते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैं लेता हूँ एनिमेट डायमेंशन ऑप्शन, ये रहा उसका डायलॉग बॉक्स, ठीक। अब अगला स्टेप क्या करना है, किसमें हम लोग किस मतलब किसको हमें घुमाना है। तो मैं डायमेंशन में यहाँ पर एनिमेट डायमेंशन का नाम है, इस टूल का नाम याद रखिएगा, है ना। यहाँ पर भी आप अगर गौर से देखेंगे तो इसका एनिमेट डायमेंशन ही टूल लेना है, ठीक है, याद रखिएगा इसको। तो अभी हम अगर इस कनेक्टिंग रड को घुमाएंगे तो ये पिस्टन हमारा नीचे आएगा और इस लाइन का डायमेंशन तो फिक्स है, हमें इसमें कोई भी कुछ नहीं करना, इसका भी फिक्स है। तो मतलब ये एंगल 0 टू 360 डिग्री घूमेगा तभी जाके ये कनेक्टिंग रड घूमेंगे। अगर ये कनेक्टिंग रड घूमा तो ये पिस्टन हमारा नीचे आएगा, सिलेंडर भी हमारा कांस्टेंट है। इसको आप एज ए सिलेंडर कंसिडर कीजिए, ठीक है। अब चलिए तो मैं यहाँ पर ये जो एंगल दिया हुआ है उसको ही सेलेक्ट कर लेता हूँ। आप चाहें तो लोअर लिमिट ज़ीरो कर सकते हैं और अपर लिमिट 360 कर सकते हैं, या तो आप और भी बढ़ा दीजिए 360,000 है ना, मतलब यहाँ पर 36,000 एंड then apply कर दीजिए, ओके। बहुत फास्ट हो गया है, ठीक है। आप इसको स्टॉप कीजिए, इतना फास्ट था कि हमें दिख भी नहीं रहा था। तो मैं ज़रा सा इसका स्टेप्स पर साइकिल बढ़ा देता हूँ, देन अप्लाई कर देता हूँ। ये भी फास्ट हो रहा है, इसको भी स्टॉप करता हूँ और यहाँ पर 36,000 के बजाय 3600 करता हूँ, देन अप्लाई कर दीजिए। ये देखो प्रॉपरली हमारा काम कर रहा है। आई बात समझ में? ये देखिए प्रॉपरली नीचे ऊपर जा रहा है। आप डिस्प्ले कंस्ट्रेंट करते हो तो ये देखिए, वन सेकेंड, इस, इसको मैं स्टॉप करता हूँ पहले। आप चाहो तो इसको ऑफ भी कर सकते हो, ऑन कर सकते हो, ठीक है। 360 डिग्री में रख के अगर मैं घुमाऊँ तो क्या होगा, अप्लाई करेंगे, ये देख लीजिए पूरा सिंपल वे में काम कर रहा है और सारे कंस्ट्रेंट भी आपको दिखाई दे रहे हैं। इसका मतलब ये है कि भाई सारे डायमेंशंस, ज्योमेट्रिक रिलेशंस ये सब आपको दिखाई देंगे। ये देख लीजिए हमारा कंटिन्यूअसली 0 टू 360 डिग्री में घूमेगा, है ना। इसको आप ऑफ कर देंगे तो डायमेंशंस आपको नहीं दिखाई देंगे। इसको मैं पहले स्टॉप करता हूँ, इसको ऑफ किया, फिर आप अप्लाई करेंगे तो कोई भी डायमेंशंस आपको दिखाई नहीं देगा। तो इस तरह से आप एनिमेट कर सकते हो। हालांकि हम थ्री डी में भी आ, मोशन देखने वाले हैं बड़ा ही डिटेल्स में, तो आपको ज़्यादा चिंता नहीं करनी है, ठीक है। अच्छा, अगर मैं स्टॉप करता हूँ और इसका एक और ज़ीरो बढ़ा देता हूँ तो टेन टाइम्स ये घूमेगा एंड then अप्लाई कर दीजिए इसको, एक दो थ्री सिक्सटी इंटू टेन हो जाएगा ये, ठीक है। तो इस तरह से ये काम करता है ऑटोमेटिकली। ये angle zero to three sixty, then zero to three sixty, then again zero to three sixty, है ना। और इस तरह से घूम के ये फास्ट में जाएगा। जैसा भी चाहें आप ले सकते हैं। और यहाँ से अगर मैं इसका वैल्यू कम कर दूँ, यानी 50 का ले लूँ, तो क्या होगा, थोड़ा सा फास्ट घूमेगा, ठीक है। हम्म, ओके। और इस तरह से हमारा एनिमेट कंस्ट्रेंट काम करता है। स्टॉप करता हूँ और ओके करता हूँ, ठीक है। यहाँ से देखिए फिर से वही काम हो रहा है, आप इसको स्टॉप कीजिए, ठीक है। तो आई होप ये एनिमेट कंस्ट्रेंट का कंसेप्ट आपको अच्छे से समझ में आया। आप दूसरा कंडीशंस भी ले सकते हो, अगर पाथ में किसी को मूव करना है वो भी ले सकते हो, but this is the best example I think, ठीक है। तो मिलते हैं फिर अगले सेशन में अगले टॉपिक के साथ। Thank you for this session, thanks for joining DigitalCADD Solutions. Bye bye, good day and take care.